वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UPPSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, यहाँ पर हम लोग कवर अप कर रहे हैं Indian history. अभी ancient Indian history cover up हो रहा है, जो 780 पेजेस का पीडीएफ है, जिसको स्पेशली कंस्ट्रक्ट करा गया है study for civil services के द्वारा उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए, समीक्षा अधिकारी के लिए और जो यूपीपीएससी आयोग के द्वारा एग्जाम कंडक्ट कराए जाते हैं उसके थ्रू, उसके लिए, ठीक है। सो अगर आप इस पीडीएफ को मल्टीपल टाइम्स पढ़ लोगे तो मुझे नहीं लगता कि कोई भी क्वेश्चन एग्जामिनेशन में ऐसा रहेगा जो आप ना सॉल्व कर पाओ। अगर आप चाहो इस पीडीएफ को परचेस करना या फिर study for civil services के समीक्षा अधिकारी उत्तर प्रदेश पीसीएस और बीईओ के कोर्सेज में एनरोल करवाना, तो उसके लिए आप सिंपली डिस्क्रिप्शन सेक्शन में जाइए, वहां पर कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए हुए हैं, उन कॉन्टैक्ट नंबर्स पर बात करके आप सीधे एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है। बहरहाल फ्री ऑफ कॉस्ट अगर कवर अप करना चाहते हैं तो यहाँ पर डेली बेस पर जो ये वीडियोस आ रहे हैं, इन वीडियोस के माध्यम से भी आप कवर अप कर सकते हैं, but it will take time. So या तो आप टाइम इन्वेस्ट करिए या फिर आप अपनी मनी इन्वेस्ट करिए, कुछ तो आपको अपने फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करना ही होगा। सो आइए अब जो है शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को, और यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे आज पुरा पाषाण काल यानी कि जो पेलियोलिथिक एज है उससे। अब यहाँ पर कई सारे पॉइंट्स दे रखे हैं, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैं आपको बताता चलूँगा। अगर आप पीडीएफ नहीं परचेस कर रहे हो सो आप अपने जो माइक्रो नोट्स हैं कहीं बनाइए माइक्रो नोट्स को और उन सारे पॉइंट्स को लिखते रहिए। चलिए सबसे पहले पॉइंट की बात करते हैं जिसमें बात हो रही है कि वर्तमान में राजस्थान का जो नागौर जिला है वहां पर एक सिंधी तालाब से केवल पूर्व पुरा पाषाण काल की सामग्री के साक्ष्य मिले हैं। सो एग्जैक्टली आपको यहां पर क्या याद रखना है, वो लोकेशन जहां से केवल पूर्व पुरा पाषाण कालीन सामग्री के साक्ष्य मिले हैं तो वो कहां पर है, राजस्थान के नागौर जिले में। तो एग्जैक्टली आपसे जो पूछा जाएगा ये जिले का नाम पूछा जा सकता है या आपसे स्टेट पूछा जा सकता है। तो राजस्थान के नागौर जिले में एक सिंधी तालाब है, वहां से केवल पूर्व पुरा पाषाण कालीन सामग्री के साक्ष्य मिले हैं, ये चीज़ याद रखनी है। और जब हम बात करते हैं पूर्व पुरा पाषाण काल स्थल की, तो ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ राजस्थान में ही मिले, पूरे भारत में अलग-अलग लोकेशंस पे मिले हैं, जिसके बारे में अभी हम आगे चर्चा करेंगे। बाकी जब हम बात कर रहे हैं पुरा पाषाण कालीन स्थल जो है, ये बेसिकली सिंधु और गंगा के जो कछार वाले इलाके में यहाँ पर सर्वाधिक संख्या में ये मिले हैं। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं जिसमें बात हो रही है मारवाड़ और मेवाड़। यहाँ से पूर्व पुरा पाषाण कालीन स्थलों की खोज की गई। दक्षिण भारतीय स्थलों की बात करें तो दक्षिण भारतीय स्थलों में पलवई, ये लोकेशंस आपको एज इट इज याद रखनी है, जो कि आंध्र प्रदेश की एक लोकेशन है।
उतनूर की बात करें तो ये आपका आंध्र प्रदेश की एक लोकेशन है। इसके अलावा पीकलीहल, ब्रह्मगिरी, मस्की, यहाँ से जो है राख के ढेर खोजे गए हैं। दैट मीन्स राख के ढेर का मतलब क्या हो गया कि उस समय आग जो है वो यूज की जाती होगी। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें डोलमेन्स, ये जो शब्द है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि गड़े हुए जो मुर्दे हैं उन पर पूरी समाधियां बनाना, उन पर समाधियों का निर्माण करना, ये मतलब है आपका डोलमेन्स का। ठीक है, सो डोलमेन्स इस शब्द का अर्थ आपसे पूछा जा सकता है, तो आपको याद रखना होगा कि जो समाधि बनाई जाती थी मुर्दों को गाड़ने के बाद उनके ऊपर, वो इस शब्द का मतलब है। नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं जिसमें बात हो रही है कि पुरा पाषाणकालीन मानव का जीवन पूर्णतया प्राकृतिक था, यानी कि वो नेचुरल रिसोर्सेज पे डिपेंडेंट था, चाहे वो उसके रहने की जगह हो गई, चाहे उसके खाने पीने के लिए जो सामग्री हो गई, वो पशुओं को मार के खाता था, और पेड़ और प्राकृतिक वनस्पति जो है उस पर ही अपना जीवन पूरा निर्भर रहता था। ठीक है, बेसिकली बात करें तो शिकार पर वो निर्भर रहता था, उसका भोजन मांस होता था या फिर कंदमूल फल, मतलब जो जंगल में मिलता है ईजिली, तो उसी पर वो डिपेंडेंट रहता था। अग्नि के प्रयोग से अपरिचित होने के कारण मांस को वो कच्चा खाता था। ठीक है, सो आग से वो परिचित नहीं था, जिसकी वजह से मांस।
तो आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। इससे पहले कुछ एक इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा, जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
तो कैसा कच्चा खाता था। अच्छा, यहाँ पर अभी हमने बात करी है कि राख के ढेर भी यहाँ पर खोजे गए हैं। ठीक है, तो राख के ढेर के बारे में जैसा मैंने आपको बताया था कि आग के बारे में उसे हल्का फुल्का ज्ञान था, लेकिन वो ये सारी बात नहीं जानता था कि मांस को जो है वो पकाकर भी खाया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट की यहाँ पर हम बात करते हैं। इस पॉइंट पे यहाँ पर पूछा गया है कि इस युग का मानव जो है वो शिकारी और खाद्य संग्राहक था, यानी कि वो शिकार करता था और जितना खाद को संग्रह कर सकता था वो करता था।
खाद का मतलब यहाँ पर खाने पीने की सामग्री से है। और इस काल के मानव को पशुपालन और कृषि का ज्ञान नहीं था। ये पॉइंट ज़रूर याद रखिएगा कि जब हम पुरा पाषाण कालीन युग की बात कर रहे हैं, पेलियोलिथिक एज की, तो वो मतलब जो है आपका ना तो पशुपालन जानता था, ना ही वो कृषि का उसको ज्ञान था। ऑब्वियस सी बात है, जब पशुपालन और कृषि का ज्ञान नहीं होगा तो वो एक जगह रुकेगा भी नहीं, क्योंकि पशुपालन करना है या फिर कृषि करनी है तो एक जगह आपको रुकना पड़ेगा, वहीं रह के आप खेती करोगे, उसके बाद उससे आपका जो फसल उपजेगी उसको आप संग्रह करोगे, लेकिन उस टाइम पर ये सब चीज़ पता ही नहीं थी, तो वो एक जगह रुकता भी नहीं था और विचरण करता रहता था। नेक्स्ट पॉइंट की बात करें कि इस काल में जो तापमान था, ठीक है, जो तापमान था उसमें भारी कमी आई थी। महाराष्ट्र में जो नवेसा के पास में मध्य पुरापाषाण काल के उद्योग और तास स्थलों के साक्ष्य वहां पर प्राप्त हुए हैं, ठीक है। इसके अलावा मध्य पुरापाषाण काल में कार्टजाइट पत्थर, इसके स्थानों पर, स्थान पर जो है जैस्पर, चर्ट फ्लिंट, इस तरीके के पत्थर का यूज जो था वो होने लगे थे। सो ये पॉइंट यहाँ पर याद रखिए किस तरीके के पत्थर यूज होते थे, जैस्पर और चर्ट फ्लिंट, ठीक है, कार्टजाइट के स्थान पर। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं। इस पॉइंट में यहाँ पर आपसे बहुत बताया गया है कि इस टाइम पर जो उद्योग था ये मेनली शुल्क से बनी जो वास्तुकार थे उनका था, और इस समय के जो मेन औजार थे वो फलक थे। ये औजार ज़रूर याद रखिएगा, फलक हो गया, वेदनी हो गया, इसके अलावा छेदनी हो गया, खुरचनी, इस तरीके के उस टाइम पर उपकरण यूज होते थे। और फलकों की अधिकता की वजह से ही इस पूरे काल को क्या बोला गया, फलक संस्कृति की संज्ञा भी दी जाती है। इसके अलावा आगे हम बात करें तो लिवालवा तकनीक, इसके द्वारा बनाए गए फलक उपकरण जो थे वो मध्य प्लीस्टोसीन भूगर्भीय युग की विशेषता है। इसके बाद अगले पॉइंट की बात करें, यहाँ पर बात हो रही है कि मानव जैसे प्राणी या फिर हम कहें तो स्टार्टिंग के जो प्राणी थे जिसमें मानव का सबसे ज़्यादा विकास हुआ वो क्या कहलाते थे या फिर उनको क्या बोला जाता है, होमिनिड बोला जाता है, ठीक है। और भारतीय उपमहाद्वीप के हथनौरा स्थल से सबसे पहले के यानी सर्वप्रथम होमिनिड जीवाश्म की खोज की गई है। सो जो ऐसी पॉइंट रहते हैं, जो ऐसे फैक्ट रहते हैं कि इसमें सबसे पहले पहली बार इस तरीके की बात होगी, तो वो सारे पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो ये लोकेशन याद रखनी है हथनौरा, ठीक है। यहाँ से सर्वप्रथम जो होमिनिड जीवाश्म है इसकी खोज की गई। और हथनौरा का जो मानवसम जीवाश्म है इसको होमो इरेक्टस, ठीक है, किस तरीके का था, होमो इरेक्टस यानी कि वो सीधा खड़ा हुआ इंसान, ठीक है, उससे मतलब है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें तो भारत, भारत में मानव का जो पहला प्रमाण मिला ये एग्जैक्टली कहाँ पर मिला, तो मध्य प्रदेश के पश्चिमी नर्मदा क्षेत्र में मिला। ये लोकेशन याद रखनी है, यहाँ पर हिंदुस्तान में पहले मानव के प्रमाण मिलते हैं, ठीक है। और इसकी खोज की बात करें तो 1982 में इसकी खोज की गई थी।
इसके बाद आगे बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की, जिसमें बात हो रही है किसकी, अतिरम पक्कम की, जो कि तमिलनाडु की एक लोकेशन है। यहाँ पर पुरापाषाणकालीन स्थल पर एशुलियन औजारों के साथ पशु पदचिन्ह के एक समुच्चय का साक्ष्य मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये याद रखना है कि यहाँ पर एशुलियन औजारों के साथ साथ पशुओं के जो पैरों के निशान है वो भी यहाँ पर मिले हैं। कहाँ पर? अतिरम पक्कम तमिलनाडु की जो लोकेशन है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, चिरकी, जो कि निवासा और हुसंगी, ये ऐसे स्थल हैं जो कि आपके किससे रिलेटेड हैं, ये रिलेटेड हैं आपके एशुलियन स्थल से, ठीक है। तो एशुलियन स्थल ये इस तरीके के यहाँ पर निवासा और चिरकी, इसके अलावा हुसंगी, ये स्थल हैं। अब अगर आगे हम बात करें कि एशुलियन जो उपकरण थे इसके अंदर क्या-क्या आता है, तो इसमें हैंडेक्स हो गया, क्लीवर हो गया, स्क्रैपर हो गया, ये सारी जो उपकरण हैं किसमें आते हैं आपके एशुलियन उपकरण में। ये ज़्यादातर आपके साउथ इंडिया में और दक्कन वाला जो एरिया है यहाँ पर पाए गए हैं। महाराष्ट्र में अगर हम बात करें तो चिरकी निवासा, ये जो एक स्थल था, ये यहाँ से निम्न जो पुरापाषाण काल की मतलब प्राचीनतम तिथि, ये इसके बारे में यहाँ पर पता चलता है। इसके अलावा अगर हम कर्नाटक की बात करें तो कर्नाटक में हुसंगी, यहाँ के तट से औजार निर्माण केंद्र के अवशेष मिले। तो ये एग्जैक्टली आपको सारे पॉइंट यहाँ पर याद रखने होंगे। दो तीन बार अगर आप वीडियोस के माध्यम से कवर अप करोगे तब भी आपको याद हो जाएंगे, अदरवाइज आप अपने माइक्रो नोट्स बनाकर उसको दो तीन बार पढ़ लेना तब भी याद रहेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, यहाँ पर मचतल, चिंतामणि गवी, ये जो पुरातात्विक गुफा स्थल है ये कहाँ पर है आपका? पहली बात तो इसकी लोकेशन याद रखनी है कि आंध्र प्रदेश में स्थित है। अब ये आपका उच्च पुरापाषाण काल का स्थल है और यहाँ से हड्डी सींग से बने औजार ये सर्वाधिक संख्या में मिले हैं। आंध्र प्रदेश के जो दूसरे उच्च पुरापाषाण कालीन स्थल हैं, अब ये जो स्थल हैं ये एग्जैक्टली आपसे मतलब कहाँ पर कौन-कौन से स्थल हैं इसके बारे में पता होना चाहिए। तो ये है आपका रेनीगुंटा, इसके अलावा बेटम चैला, वेमुला और कर्नूल, ये वो स्थल हैं जो कि आपके उच्च पुरापाषाण काल के स्थल हैं और आंध्र प्रदेश के हैं। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट की बात करें, इसमें कर्नाटक में जो आपके पुरापाषाण कालीन औजार बनाने के स्थल हैं वो कौन-कौन से हैं, तो इसमें आपको ईशामपुर का नाम याद रखना है, ठीक है। ईशामपुर ये आपका पुरापाषाण कालीन औजार बनाने का अत्यंत महत्वपूर्ण केंद्र था। इसके अलावा ज्वालापुरम नाइन ये आपका आंध्र प्रदेश के कर्नूल जिले में स्थित एक महत्वपूर्ण पुरापाषाणकालीन स्थल है। इसी तरीके से अगर हम आगे बात करें तो ये आपका जलालपुर और दीना, ये पाकिस्तान में जो रिवात घाटी है वहाँ पर लोकेटेड पुरापाषाणकालीन स्थल है।
सो, आज के इस वाले सेशन को यहीं पर एंड करते हैं। इसमें हमने पूरा देख लिया जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे, जो एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं पेलियोलिथिक एज के बारे में या फिर पुरापाषाण कालीन इस काल के बारे में, तो वो सारी चीज़ें हमने कवर अप कर ली हैं। इनको आप कहीं माइक्रो नोट्स की फॉर्म में चाहें तो आप लिख सकते हैं, अदरवाइज जैसा मैंने आपको पहले ही बताया कि आप सिंपली ज्वाइन कर लीजिए जो study for civil services का समीक्षा अधिकारी का बैच है या फिर उत्तर प्रदेश पीसीएस का, तो ये सारे पीडीएफ आपके पास रहेंगे और 780 पेजेस का पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड किया जाएगा प्रोबेबली। आप बात कर लीजिएगा इसके बारे में। Official contact number description box में दिए हुए हैं, उस पर आपको सिंपली बात करनी है, ठीक है। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आगे हम बात करेंगे मध्य पाषाणकालीन या फिर मीजियोलिथिक एज के बारे में। So thank you so much, have a nice day, bye bye.